Hello student, myself Usha Mimani. I will teach you social science. Social science का आज हम पढ़ेंगे chapter number third. Chapter number third क्या है हमारा? फ्रॉम हंटर्स टू फार्मर्स। क्या नाम है? Farmers, from hunters to farmers. मतलब जब हम हंटिंग करते थे, जब हम खाना बनाने खाना बनाने का जब हम लोग खाना खाने के लिए जब अर्ली मैन इधर से उधर जाया करते थे तो वो लोग क्या करते थे, हंटर्स कहलाते थे। लेकिन जब वो हंटर्स से काय में चेंज हो गए, फार्मर्स में से चेंज हो गए। तो सो स्टूडेंट, अब हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। तो हमने प्रीवियस चैप्टर में नेलोथिक एज के बारे में पढ़ा था पढ़ा था। तो इसमें भी हम क्या पढ़ेंगे, नेलोथिक एज के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन उसमें हमने बहुत ही शॉर्ट में पढ़ा था। अब हम इसमें क्या पढ़ेंगे, हम थोड़ा लॉन्ग में पढ़ेंगे। तो नेलोथिक एज क्या होती है? In previous chapter we learn that early man lived in a caves. आपको पता है कि हमने पहले वाले चैप्टर में पढ़ा था कि जो हर अर्ली मैन है वो कहाँ रहता था, केव्स में रहता था। वो अपने खाने पीने के लिए इधर से उधर जाया करता था। While moving from one place to another, they realized that some place naturally grew certain types of grain bearing grasses. जब वो इधर से उधर जाया करते थे तब उन्होंने अचानक एक दिन देखा कि वहाँ पर अचानक से ही ग्रासेस, मतलब छोटी छोटी ग्रासेस उगना स्टार्ट हो गई है। कौन कौन सी ग्रासेस थी वो? वीट की, बार्ली की, राइस की, जिसको हम खा सकते हैं। They observe they observe that whether seed of this cereal grains fell more than plants grew up. उन्होंने सोचा कि हम अगर ज़्यादा सीड्स को डालेंगे तो क्या होगा, बहुत सारे प्लांट्स वहाँ पर उग जाएंगे। तो इन्होंने क्या करा कि वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा सीड्स डालने लगे, मिट्टी के अंदर गोने लग बोने लगे और उनसे क्या हुआ, उनको खाना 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 मिलने लग गया, जिसको हम क्या बोलते हैं, एग्रीकल्चर। क्या हम एग्रीकल्चर के बारे में जानते हैं? एग्रीकल्चर में क्या होता है कि बहुत सारे क्रॉप्स को उगाया जाता है। तो जब स्टार्टिंग में अर्ली मैन वालों अर्ली मैन ने इनका नाम क्या दिया था, एग्रीकल्चर नाम दिया था। और इसी को हम क्या बोलते हैं, नेलोथिक एज भी बोलते हैं। अब जो नेलोथिक एज है वो कहाँ से आया है, ग्रीक वर्ड से आया है। मतलब नेलोथिक नियोस मतलब न्यू और लिथोस मतलब स्टोन, मतलब नए नए स्टोन इसके अंदर हम पढ़ेंगे। सबसे पहले ये वर्ड किसने यूज़ किया था, जॉन लुबोक ने इसको वर्ड को यूज़ करा था, ठीक है। और अगर हम इसमें देखा जाए तो इसके अंदर कॉइन्स भी आए थे, अलग अलग कॉइन का भी हम लोगों ने यूज़ करना सीखा, जो कि किसने किया था, वेयर गॉर्डन चिल्डी ने बनाया था 1920 में। अब हम पढ़ेंगे आर्कियोलॉजिकल एविडेंस। ये क्या होते हैं, many things have been found in Excavation and invention about our hunters, gatherers, ancestors and their lives. Similarly, many evidence is found in newfound settled life and how it is came beginning on various aspects. हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें नोटिस करी, हमने हमारे एंसेस्टर्स को देखा, तो हम हम क्या पढ़ेंगे इसके अंदर उन एंसेस्टर्स की लाइफ कैसे सेटल हुई वो हम पढ़ेंगे। सबसे पहले उनकी जो डाइट थी वो कैसे चेंज हुई अब हम वो पढ़ेंगे। कैसे चेंज हुई इसकी डाइट अब हम वो पढ़ना स्टार्ट करेंगे। Then Neolithic age western shifted from hunters to the agricultures. उन लोगों ने क्या करा था, वो लोग हंटर्स गैदर से मतलब इधर उधर भटकने से अच्छा खाने के लिए इन लोगों ने क्या करा, एग्रीकल्चर बनाया। अब एग्रीकल्चर से उन्होंने क्या करा, बहुत सारे सब कॉन्टिनेंट्स भी बनाना शुरू कर दिए। वो कब कर, कितने करे, eight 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 thousand B C से लेकर टू थाउजेंड बी सी में करें। एग्रीकल्चर इनकी जो थी वो प्राइम सोर्स बन गई थी खाने की। धीरे धीरे जो एग्रीकल्चर थी वो प्राइम सोर्स मतलब उनकी ज़रूरत हो गई थी खाने के लिए। फिर धीरे धीरे इन लोगों ने परमानेंट रेसिडेंस मतलब परमानेंट घर भी बनाना स्टार्ट कर दिए। Depending on where one lived in the subcontinent which decided a soil type of different variety of content. जो जहाँ रहेगा वहाँ वहाँ की वो सॉइल को देखेगा और वहाँ पर वो क्रॉप्स को लगाएगा। अ वैरायटी ऑफ ग्रेन जैसे कि राइस हुआ, हॉर्स ग्राम हुआ, बार्ली हुआ, वीट हुआ, ये लोग क्या करने लग गए, इनकी खेती करना वो लोग स्टार्ट करने लगे। अब इनकी खेती में कैसे जो वीट और बार्ली हो तो कहाँ लगने लगी, मेहरगढ़ में। और जो वीट और लेंटल्स है वो कहाँ लगने लगे, चिरंड में। और बहुत सारे सिटीज़ में उन्होंने अलग अलग जो है वो क्रॉप्स को बोना स्टार्ट किया। This grains were eaten alongside a diet. इन लोगों ने क्या करा, डाइट में लगा दिया। और जो मीट होते थे और जो फिश होते थे उनको भी वो लोग खाना स्टार्ट करने लग गए। और जो हमारे डोमेस्टिक एनिमल्स हुआ करते थे उन लोगों को वो लोग पालना शुरू कर दिया, जिनसे उनको दूध मिलने लग गया। जैसे बफेलो हुआ, गॉट हुआ, काउ हुआ, इन लोगों को इन लोगों ने क्या करना स्टार्ट कर दिया, उसकी कैटल करना स्टार्ट कर दी। This way the Neolithic is begun to realise the implication of farming and herding. इस तरह से इस एज में हमारी फार्मिंग शुरू होना स्टार्ट हो गई। अब हाउसेस कैसे चेंज हुए, देखिए पहले क्या होते थे, ये लोग हाउसेस ऐसे बनाने लग गए थे। फिर उन्होंने हाउसेस कैसे बनाने लगे, इस तरह के वो लोग बनाने लग गए। तो during the Neolithic age man started living groups. वो लोग क्या करने लगे, एक साथ ग्रुप में रहने लग गए, बहुत सारे हाउसेस बनाने लग गए।
और the area where they live जहाँ पर वो लोग रहने लगे, उसको हम क्या बोलते हैं? Fortifying some groups built rectangular stone कुछ तो रेक्टेंगल शेप में बनने लगे, जैसे मेरे घर मेरे घर देखिए ये ना, इसके अंदर देखिए कुछ क्या है रेक्टेंगल और तो कुछ कैसे बनने लगे उन्होंने सर्कल टाइप में मकान बनाना स्टार्ट कर दिए गए। कुछ उन्होंने बैम्बू के बनाना स्टार्ट कर दिए गए, लकड़ी के बनाना स्टार्ट कर दिए गए। लकड़ी के कहाँ बनाने उन्होंने नागर जूना कोंडा जो आंध्र आंध्र प्रदेश में है, वहाँ पर वो लोग क्या करते थे, लकड़ी के जो बम्बू होते हैं, जो पक्की लकड़ी होती है उसको हम बोलते हैं बम्बू। जो बम्बू वैसे आपको पता है कांटे कांटे का पेड़ होता है, जो उसकी लकड़ी रहती है वो काफ़ी मजबूत रहती है। तो उन लोगों के उन लोगों ने घर बनाना स्टार्ट कर दिए गए। कहाँ पर घर बना? आंध्र प्रदेश में। But the most interesting were the root pit dwellings of the Kashmir valley. लेकिन सबसे ज़्यादा जो थी वो कहाँ बनाने लगे वो लोग? कश्मीर में। अब कश्मीर में कैसे बनते थे? ऐसे बनते थे। देखिए आप लोग कश्मीर में कैसे घर बनाए जाते थे, इस तरह के घर बनाए जाते थे। These houses were dug into the ground. कहाँ पर खोदे जाते थे? जो ज़मीन है उसके अंदर खोदे जाते थे। The ground with steps leading to them traces of ash, alcohol, pieces of pottery have been found here. वहाँ पर जब उन्होंने खोदना स्टार्ट किया तो उनको एशेस दिखे, मतलब ऐश मतलब क्या होता है, धूल मिट्टी या राख टाइप मिली, चारकोल्स मतलब जो कोयले होते हैं वो दिखे इनको, और बहुत सारे पोट्री पोएट्री जो मटके वटके बनाते हैं उनके पीसेस भी दिखे। अब इसके अंदर वो क्या करने लगे, उससे मिलकर वो लोग खाना बनाना उन लोगों ने वहाँ पे स्टार्ट कर दिया। अब हमारे जो टूल्स थे वो कैसे चेंज हो गए? With the time the tool use by the early man also change. धीरे धीरे उन लोगों ने जो टूल्स है वो भी क्या करने लगे, चेंज करने लगे। उनके शेप जो थे वो उन्होंने चेंज कर दिया। Tool use by the Neolithic man include stone tool, कौन कौन से, एक्सेस मतलब कुल्हाड़ी, एड्स मतलब हमारा एक्सेस मतलब हमारी हथौड़ी, एड्स मतलब हमारी कुल्हाड़ी। ऐसे करते करते उन्होंने पावड़े वगैरह जो भी होते हैं खेती बाड़ी में वो अलग अलग टूल्स उन्होंने बनाना स्टार्ट कर दिए गए। What has been interesting discovered in Neolithic people like to keep their tools not only sharp but also shiny and polished. उस टाइम उन लोगों ने करा ना तो वो जो टूल्स बनाए थे वो सिर्फ शार्प नहीं थे बल्कि काफ़ी उन लोगों ने उसके ऊपर शाइनी और कुछ ना कुछ पॉलिश कर दिए थे। देखिए ये देखिए आपको टूल्स देखिए इसमें हल्की हल्की पॉलिशिंग दिख रही है आपको, तो उन्होंने पॉलिशिंग करना भी स्टार्ट कर दी। अब पोट्री और ऑर्नामेंट्स, जो पोट्री मतलब जो हम घड़े वड़े बनाते हैं वो, और ऑर्नामेंट जो हम जेवर पहनते हैं वो कैसे चेंज करें, तो cultivation of crops posed change to the early man. उन लोगों ने क्या करा, जैसे ही उन लोगों ने क्रॉप का कल्टीवेशन स्टार्ट किया तो उन लोगों ने क्या करा, वो जो ऑर्नामेंट्स होते हैं उनको भी उन लोगों ने धीरे धीरे चेंज करना स्टार्ट किया। लेकिन जब उन्होंने क्रॉप की खेती बाड़ी करी तो उन्होंने क्रॉप की खेती बाड़ी तो कर दी, लेकिन वो क्रॉप कहाँ स्टोर करके रखेंगे उनको उसमें दिक्कत आई। तो उन्होंने सोचा कि हम लोग क्या करते हैं, ज़मीन में गड्ढा गोदते हैं और उसके अंदर हम लोग उस ग्रेन्स को स्टोर करना स्टार्ट करते हैं। तो उन्होंने क्या करा, उन क्रॉप्स को उसमें स्टोर करना तो स्टार्ट कर दिया, लेकिन नीचे अगर हम ज़मीन में कुछ भी चीज़ स्टोर करेंगे, जमा के रखेंगे तो उसके अंदर पानी आता है और पानी आने की वजह से वो जो हमारी चीज़ है वो ख़राब हो जाएगी। तो सेम ऐसा का ऐसा प्रोसीजर उनके साथ भी हुआ। फिर उन्होंने क्या करे, मटके बनाना स्टार्ट करे। मटके बनाने के साथ साथ उन लोगों ने क्या करा, ऐसे मटके बनाए जो वाटर प्रूफ मटके थे। वाटर प्रूफ मतलब उसके अंदर पानी ना जा सके, ऐसे उन लोगों ने मटके बनाए। तो फिर जब उन्होंने मटके बनाना स्टार्ट किए गए तो उसमें वो लोग पानी, दूध वगैरह कुछ भी सेव नहीं कर पाते। फिर बाद में इन लोगों ने इस टाइप के मटके बनाए और उसके बाद उन्होंने उसमें वो सेव करना स्टार्ट कर दिया गया। और उसी के साथ इन लोगों ने क्या करा, Neolithical men also started making ornaments. उन्होंने ऑर्नामेंट्स भी बनाने स्टार्ट कर दिए। ऑर्नामेंट्स मतलब चूड़ियाँ वगैरह उन लोगों ने स्टोन्स की बनाना स्टार्ट कर दी। Then अब उसके बाद क्या हुआ, हाउ बरियल्स चेंज. जो लोग जहाँ पर जो लोग मर जाते थे तो उन्होंने क्या करा, जो उनकी दफनाने की सिस्टम थी उनको भी उसने चेंज करना स्टार्ट किया। बरियल्स मतलब जो दफना दफना दफनाते हैं हम, उसको उन लोगों ने चेंज करना स्टार्ट कर दिया। This age also witness change the ritual use during the burial. इसमें क्या हुआ, जो हमारे रीति रिवाज थे जला इंसान को दफनाने के, वो भी चेंज होना स्टार्ट कर दिए गए। Neolithical men started burying the dead usually near और अंडर द हाउस फ्लोर. उन लोगों ने क्या कर दिया कि जो घर के दरवाजे होते थे उनके आसपास उन लोगों ने उनको दफनाना शुरू कर दिया गया। Urns were use as a coffins और और जिनका जो राख बचती थी वो कायम में वो लोग रख देते थे, कलश के अंदर वो लोग रख देते थे। इसमें another interesting that is has been observe, अगर देखा जाए तो जो एशेस थी, जो एशेस मतलब जो राख थी, वो लोग कायम में कहाँ करते थे, कहाँ पर पाई जाती थी, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश में पाई जाती थी। अब उनका लाइफ लाइफ स्टाइल कैसे चेंज हुआ, अब हम वो पढ़ेंगे। During the Neolithical age people began to live in the groups. वो लोग क्या करने लग गए, ग्रुप्स में रहने लगे, छोटी छोटी सी कम्युनिटीज़ बना ली, जहाँ लोगों के ग्रुप रहने लग रहने लगते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, कम्युनिटीज़। इसको हम ट्राइब्स के नाम से भी जानते हैं। Special task were assign to people depending on the skill and the capabilities. जिसकी जैसी स्किल्स थी, मतलब जैसे उनको जितना उनको नॉलेज था, जितना उनको कार काम करने की क्षमता थी, उसके अकॉर्डिंग उन लोगों ने क्या करा, काम को बांटना शुरू कर दिया गया।
With time different tribes began to produce different जैसे जैसे टाइम बीता गया, उन लोगों ने दूसरे दूसरे आइटम्स भी बनाना शुरू कर दिए गए। फिर जो उनके पास आइटम हुआ करते थे, वो क्या करते थे, वो किसी और को दिया, दे दिया करते थे। और जो उनके पास जो आइटम हुआ करते थे, वो खुद लिया करते थे। तो जो आइटम्स का एक्सचेंज हो रहा है, उसको हम क्या बोलते हैं? बार्टर सिस्टम ऑफ़ ट्रेड क्या बोलते हैं? बार्टर सिस्टम ऑफ़ ट्रेड अब हमारे यहाँ पे व्हील, जो व्हील चरखा है, उसका इन्वेंशन कैसे हुआ तो वो हम पढ़ते हैं। वो भी कायम में हुआ था नेथोलिथिक एज में ही व्हील का इन्वेंशन हुआ था, बनाई गई थी। Who invented the wheel is difficult to answer. अब किसने बनाया? काफ़ी इसका आंसर जो है मुश्किल है देना। It was probably when the Neolithic man found it difficult to carry very heavy objects that he decided to put a log under the object to use as a roller. अब जब उन्होंने व्हील बनाई थी तो उनको उठाने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हुई थी, तो उन लोगों ने क्या करा, ऐसे जो रोलर्स होते हैं वो उसके अंदर पुट करना स्टार्ट कर देंगे ताकि वो इजीली चला सके। देखो पहले इन लोगों ने क्या करा, रोलर रखा, देन रोलर के बाद इन लोगों ने क्या करा, स्लेज, मतलब इसके अंदर ऐसी स्लेज रखी, जो दो आपको पर्पल कलर की लाइन दिख रही है वो स्लेज है, ताकि वो इजीली रिपस जाए। देन वो जो स्लेज था वो उसको पकड़ कर रोलर के थ्रू आगे बढ़ते थे, क्योंकि उनको उठाने में काफ़ी टाइम लगता था। अब वो क्या करते थे, इसके अंदर सामान लेकर इधर से उधर जाया करते थे। अब हम पढ़ेंगे कैथोलिक चैलोथिक एज। कैलोथिक एज में क्या होता है, many never seem to rest, कभी भी उन्होंने आराम नहीं किया। From hunting and gathering they move to discovering the art of cultivation. जब वो इधर से उधर जाना शुरू किया तो उन्होंने काय की कला निकाली, आर्ट की कला निकाली कि हम लोगों को कैसे कल्टीवेशन करना चाहिए। उन्होंने मटके वगैरह बनाना शुरू किया, उन्होंने व्हील का इन्वेंशन किया। ये सब उन लोगों ने उस एज में किया। कौन से, नेलोथिक एज में करा। They discovered metals and ways means to use. उन लोगों ने मेटल को बनाया और उसका यूज करना उन लोगों ने सीखा। चैलोथिक एज क्या थी, कब से स्टार्ट हुई थी, थर्टी फाइव हंड्रेड से लेकर ट्वेल्व हंड्रेड बीसी तक चली वो। Describe that period when man began using metal along with stone. वो क्या करना पड़ा, उन लोगों ने क्या करा, स्टोन के साथ मेटल्स भी यूज करने लग गए। That the term is derived from the Greek words, जिसका नाम क्या होगा, कालोक्स। ग्रीक वर्ड से आया कालोक्स, और कालोक्स मतलब होता है कॉपर एंड लिथोस मतलब होता है स्टोन, मतलब स्टोन काय के हैं उनके, कॉपर्स के स्टोन है, जो कि फर्स्ट किसने डिस्कवर्ड किया था, ये हमको नहीं पता है, ये हम बता नहीं सकते हैं, लेकिन उस एज को हम क्या बोलते थे? स्टोन एज से काई में एज में आ गए थे हम, मेटल की एज में आ गए थे। किसके इसमें आ गए थे? कैलो कॉलिथक एज में हम लोग काई में आ गए थे, स्टोन एज से मेटल की एज में कन्वर्ट होने लग गई। ये कहाँ कहाँ पाया जाता है इंडिया में? महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में किसमें? इनम गाउन में। Being one of the most popular one, the Chalcolithic age people use wheel turn pottery and domestic animals like their Neolithic procedures. इनमें इन लोगों ने क्या करा, जो व्हील को, जो होते हैं व्हील्स को काय में यूज़ करा, पोट्री में बनाने के लिए उन लोगों ने यूज़ करा। The Indus Valley situation we will study the detail next chapter. अब जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है वो हम क्या पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, चैलोलिथिक एज के साथ हम पढ़ेंगे। तो हमने इसमें चैलोलिथिक एज को बहुत शॉर्ट में ही पढ़ा है, लेकिन हमने नेलोलिथिक एज को हमने अच्छे से पढ़ा। उसमें हमने देखा जो आदिवासी लोग थे उन्होंने कैसा अपने को धीरे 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 करके बनाया। स्टूडेंट, होप आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। Thank you.